Hello guys, welcome back to my channel. इस सीरीज में हम लोग कंप्लीट Haryana GK करने वाले हैं। ये एक सिंगल वीडियो रहेगी जिसमें हम आपको Haryana GK कंप्लीट करा, कवर करा देंगे। सो गाइज, हरियाणा का जो प्राचीन नाम था वो था ब्रह्मावर्त। इसे ब्रह्म ऋषि का प्रदेश भी कहा जाता था। उसके बाद आता है ब्रह्म की उत्तर वेदिका भी इसको कहा जाता था, और ब्रह्म से मतलब है हमारा ब्रह्मा भगवान। महाभारत काल की बात करें तो महाभारत काल में हरियाणा को बहुधान्य कहा गया था। बहुधान्य का मतलब होता है अत्यधिक समृद्ध भूमि। अब बात आती है ऋग्वेद काल। ऋग्वेद काल क्वेश्चन आता है कि ऋग्वेद काल में हरियाणा को क्या नाम दिया गया था। ऋग्वेद काल में हरियाणा को रज हरियाणा नाम दिया गया था। उसके बाद आता है कुरुओं द्वारा, कुरुओं द्वारा उपजाई गई भूमि। कुरुओं ने जो भूमि को उपजाया था उसका नाम क्या लिखा गया था? Adiprabha. According to HSSC जो कुरुओं द्वारा अपनाई गई उपजाई गई भूमि थी उसको आदि प्रभा का नाम दिया गया था। संगीत के साक्ष्य सबसे पहले सूद, जो कि यमुनानगर में है, जी यमुनानगर से मिले थे। जो हमारे पास क्या था, सूद था, वहां से संगीत के साक्ष्य सबसे पहले मिले थे दूसरी शताब्दी में। दूसरी शताब्दी में क्या मिला था? संगीत के साक्ष्य मिले थे। उसके बाद हमारे पास क्या आता है? पशुपति वंश, पशुभूति वंश। पशुभूति वंश के संस्थापक थे पुष्पभूति राजा, जिन्होंने स्थानेश्वर में शिव मंदिर का निर्माण कराया था। शिव मंदिर का निर्माण थानेश्वर में किसने कराया था? पशुभूति, पशुभूति ने कराया था। उसके बाद हमारे पास क्या है? पुनर्निर्माण। क्वेश्चन दो तरह से आता है, एक तो स्थानेश्वर मंदिर के, स्थानेश्वर के शिव मंदिर, या तो स्थानेश्वर आ जाए या केवल थानेश्वर आ जाए। ये कुरुक्षेत्र का पुराना नाम था, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों केसेस में सेम रहेगा। उसके बाद हमारे पास क्या है कि पुनर्निर्माण किसने कराया था? पुनर्निर्माण कराया था सदाशिवराव ने। सदाशिवराव ने इसका पुनर्निर्माण कराया था। किस चीज का? स्थानेश्वर के शिव मंदिर का। उसके बाद हमारे पास क्या है? पुष्य, पुष्यभूति वंश। पुष्यभूति वंश के राजा कौन थे? प्रभाकर वर्धन थे। एंड इनकी शादी जो हुई थी वो हुई थी यशोमती, यशोमती से। यशोमती इनकी वाइफ का नाम है। इनकी तीन संतान हुई थी, एक तो था राज्यवर्धन, फिर आया था राजश्री जो कि लड़की थी, एंड हर्षवर्धन इनका बेटा। महाराजा हर्षवर्धन के पिता का नाम आ जाता है कई बार कि महाराजा के, महाराजा हर्षवर्धन, क्योंकि हम बेसिकली हिस्ट्री में जब स्टडी करेंगे तो हर्षवर्धन का मेन रोल आता है, राज्यवर्धन का तो उतना रोल नहीं है। महाराजा हर्षवर्धन के पिता का नाम क्या था? प्रभाकर वर्धन।
ठीक है, हर्षवर्धन की माँ का क्या नाम था? यशोमती। थानेश्वर थानेश्वर जो कि कुरुक्षेत्र का नाम है, का पुराना नाम स्थानेश्वर होता था। अब थानेश्वर रख दिया गया है जो कि कुरुक्षेत्र में है, अब पहले स्थानेश्वर होता था। स्थानेश्वर विद्रोह के लिए राजा प्रभाकर ने, जो स्थानेश्वर में विद्रोह हुआ था, वो राजा प्रभाकर ने उसके लिए अपने बड़े बेटे, जिसका नाम क्या था, राज्यवर्धन। राज्यवर्धन क्या था, बड़ा बेटा था, उसको भेजा। राज्यवर्धन ने इस विद्रोह को कंट्रोल तो कर लिया था, लेकिन जब वो वापस आया तो उसने ये देखा कि उसके पिता की मृत्यु हो गई है। अब ये बात है कि पहले सती प्रथा थी। सती प्रथा क्या होती थी कि अगर किसी के हस्बैंड की डेथ हो जाती थी तो उसकी वाइफ को उसकी चिता के साथ ज़िंदा जला दिया जाता था। अगर किसी औरत की, औरत के पति की मृत्यु हो जाती है तो उसकी पत्नी को भी उसी के साथ सती कर दिया जाता था। औरत को पति की लाश के साथ ज़िंदा जला दिया जाता था। सो गाइज़ एक बार क्या हुआ कि राजा राम मोहन राय जो थे उनके भाई की मृत्यु हो जाती है, लेकिन वो ये नहीं चाहते कि उनकी भाभी भी उनके भाई की चिता के साथ सती हो जाए। तो वो क्या करते हैं, राजा राम मोहन राय, ये क्वेश्चन आता है, राजा राम मोहन राय ने अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिक के साथ मिलकर सती प्रथा को खत्म करा दिया था, जिससे उनकी भाभी सती होते हुए बच गई थी। राजश्री के पति का नाम ग्रहवर्मा था। मालवा के राजा देवगुप्त ने ग्रहवर्मा की हत्या कर दी थी। जब ये बात पता लगी राज्यवर्धन को कि मालवा के राजा देवगुप्त ने ग्रहवर्मा की हत्या कर दी है, तो राज्यवर्धन ने देवगुप्त से बदला लेने के लिए देवगुप्त की ही हत्या कर दी थी। देव देव अब बात आती है देवगुप्त का जो दोस्त था, बहुत अच्छा दोस्त था, जिसका नाम था शशांक। शशांक ने शशांक ने राज्यवर्धन को धोखा दिया और इस तरह से धोखा दिया, उन्होंने कहा कि आप हमारे घर आ जाओ, मैं आपकी, मैं अपनी बहन की शादी आपसे करना चाहता हूँ। तो राज्यवर्धन जी जब उनके घर गए तो वो खाना खा रहे थे और अचानक से शशांक ने उनकी हत्या कर दी। तो ये आता है कि जो राज्यवर्धन थे उनकी हत्या किसने की थी? राज्यवर्धन की हत्या की थी शशांक ने, जो कि किसका दोस्त था? देवगुप्त का दोस्त था। अब आता है महाराजा हर्षवर्धन, यहाँ से मेन रोल स्टार्ट होएगा। महाराजा हर्षवर्धन। अब जब जो था राज्यवर्धन की मृत्यु हो गई थी तो जो गद्दी संभाली थी वो महाराजा वर्धन ने संभाली थी, महाराजा हर्षवर्धन ने। महाराजा हर्षवर्धन का जन्म कब कब हुआ था? 590 ईस्वी में। 606 ईस्वी में जब इनके भाई की मृत्यु हो गई थी तो उन्होंने गद्दी पर बैठना आरंभ किया। तो इनके पास दो चुनौतियाँ थी, एक तो इन, इसे लेना था बदला शशांक से, जो कि उसने उसके भाई को मार दिया था राज्यवर्धन को। सेकंड थिंग, इसकी बहन को क्षति होने से बचाना था। अब देखो, जो महाराजा हर्षवर्धन है, जो इनके डैडी थे प्रभाकर, प्रभाकर, उनकी भी मृत्यु हो गई थी। उनकी मृत्यु होने के बाद जो इनकी माँ थी वो सती हो गई थी। फिर इसके भाई की भी मृत्यु हो गई थी। बच्चे थे ये दो, ये ये और इसकी बहन। तो इसकी बहन भी सती हो जाती, परंतु इसने रिक्वेस्ट किया कि हम दो ही बचे हुए हैं, मम्मी पापा भी चले गए हैं, तो तुम तो मेरा ख्याल करो एंड ऑल। तो उसने सती होने से खुद को रोक लिया था। जन्म इनका हुआ था पाँच सौ नब्बे ईस्वी में। क्वेश्चन आता है कि हर्षवर्धन का जन्म कब हुआ था? पाँच सौ नब्बे ईस्वी में हुआ था। राजा बने थे ये छठी शताब्दी में, सातवीं शताब्दी में, क्योंकि सिक्स ज़ीरो सिक्स ईस्वी is basically consider in सातवीं शताब्दी। क्वेश्चन कई बार आ जाता है, जन्म हुआ था छठी शताब्दी में, लेकिन ये गद्दी पर बैठे थे सातवीं शताब्दी में, जब इनकी उम्र केवल सोलह साल थी। जब इन्होंने गद्दी संभाली थी तो इनकी उम्र केवल सोलह साल थी। राजश्री जो इनकी बहन थी को सती होने से इन्होंने रोक लिया था और शशांक को भी इन्होंने हरा दिया था। शशांक को इन्होंने मारा नहीं था लेकिन हरा दिया था। क्वेश्चन आता है कि हर्षवर्धन की दो राजधानियाँ थी, क्या थी वो? या तो थानेश थानेश्वर या इसका दूसरा नाम क्या है? थानेश्वर, और दूसरी इसकी थी कन्नौज। अभी तक हमने हर्षवर्धन पढ़ा। अब मेन हमारे पास क्या आता है कि हर्षवर्धन के शासनकाल में हर्षवर्धन का दूसरा नाम क्या है? शिलादित्य। शिलादित्य हर्षवर्धन का दूसरा नाम है। हर्षवर्धन के दरबारी कवि और दोस्त कौन थे? बाणभट्ट, जिसने लिखी थी हर्षचरित्र। हर्षचरित्र लिखी थी बाणभट्ट ने। हर्षचरित्र से ही हमें ये पता लगता है कि प्रभाकर वर्धन जो इनके पिता थे, उनकी मृत्यु के बाद जो इनकी माँ यशोमती थी वो सती हो गई थी। उसकी जानकारी हमें हर्षचरित्र से मिलती है जो कि बाणभट्ट ने लिखी थी। चीनी यात्री ह्वेन सांग जो था वो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था, कब आया था? छह सौ उनतीस ईस्वी में। छह सौ उनतीस ईस्वी में हर्षवर्धन हर्षवर्धन के शासनकाल में हेनसांग चीनी यात्री आया था और इसे यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है। हेनसांग की पुस्तक थी सीयू की। सीयू की हेनसांग ने लिखी थी, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कई बार। अब ये क्वेश्चन पजल करने के लिए जो है HSSC देती है कि हरियाणा में हेनसांग कब आया था। हेनसांग हरियाणा में छह सौ चौंतीस ईस्वी से लेकर छह सौ चवालीस ईस्वी तक रहा था, दस दस साल। प्रभाकर वर्धन की मृत्यु के बाद यशोमती माँ सती हुई। इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? इसकी जानकारी हमें बाणभट्ट द्वारा रचित रचित हर्षचरित्र से मिलती है। और हरियाणा को श्रीकंठ जनपद कहा गया था और कुरुक्षेत्र को भी श्रीकंठ जनपद कहा गया था हर्षचरित्र में। उसके बाद हमारे पास जो राजा हर्षवर्धन है वो भी एक बहुत अच्छे कवि थे जिन्होंने काफी पुस्तकें लिखी, रत्नावली, नागानंद एंड प्रियदर्शिका। रत्नावली एक फंक्शन है जो कि कुरुक्षेत्र में होता है होता है कौन से दिन? जिस दिन हम लोग हरियाणा दिवस मनाते हैं, फर्स्ट नवंबर को। उसके बाद हमारे पास क्या है? हार। हार कब हुई थी? महाराजा हर्षवर्धन को पुलकेशियन टू ने हराया था। पुलकेशियन टू ने हराया था, पुलकेशिन द्वितीय। छह सौ चौंतीस ईस्वी और छह सौ पैंतीस ईस्वी में इन्होंने हर्षवर्धन को हराया था। उनकी मृत्यु का पता लगता है वो मिलता है ए होल अभिलेख से। ए होल अभिलेख बेसिकली जो है वो हर्षवर्धन की हार के बारे में बताता है। ए होल अभिलेख। कोई भी अब दरबारी कवि है ना, वो कोई भी दरबारी कवि होगा, वो अपने राजा के बारे में कभी भी गलत नहीं लिखेगा। इसलिए कोई भी हार हो जाती है तो कोई भी दरबारी कवि के लेखन में हमें नहीं मिलेगा कि इस राजा की हार इन्होंने करवाई थी। कोई भी उनका दरबारी कवि ऐसी चीज़ें नहीं लिखेगा, क्योंकि दरबारी कवि कभी कभी भी राजा के अगेंस्ट नहीं जाते। अब इनकी मृत्यु हो गई थी छह सौ सैंतालीस ईस्वी में। राजा हर्षवर्धन की मृत्यु हो गई थी छह सौ सैंतालीस ईस्वी में। महाराजा हर्षवर्धन के शासनकाल में हूण जाति सबसे ज़्यादा आक्रमण करती थी। ऐसा माना जाता है कि जब महाराजा हर्षवर्धन का शासन था तो उस समय हूण जाति जो थी, हूण जाति वो सबसे ज़्यादा आक्रमण करती थी। अब इनकी मृत्यु के बाद कौन सा राज्य वंश आया था? गुर्जर प्रतिहार वंश। गुर्जर प्रतिहार वंश हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद आया था। कुंभ के मेले की शुरुआत भी राजा हर्षवर्धन ने करी थी, जो कि 12 साल बाद लगता है। कुंभ के मेले की शुरुआत किसने करी थी? हर्षवर्धन ने करी थी। राजा हर्षवर्धन ने स्थानेश्वर और थानेश्वर को राजधानी किस शताब्दी में बनाया था? राजधानी तभी तो बनाएगा जब वो गद्दी पे बैठेगा। गद्दी पे कब बैठा था? सातवीं शताब्दी में। तो उन्होंने सातवीं शताब्दी में थानेश्वर और स्थानेश्वर को अपनी राजधानी बनाया। अब जीवन काल करेंगे तो जीवन काल मतलब कब जन्म हुआ और कब मृत, कब से कब तक रहा। तो 590 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था और छह सौ सैंतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी। शासनकाल शासनकाल होता है, उन्होंने शासन कब स्टार्ट किया और कब खत्म किया। 606 ईस्वी में उन्होंने गद्दी पर बैठना प्रारंभ किया था और छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक इन्होंने शासन किया। अब बात आती है हमारे पास नौवीं शताब्दी की। नौवीं शताब्दी अग्रोहा। अग्रोहा एक जगह है हिसार में जहाँ पे हमें संगीत के स्वर के अवशेष मिले। संगीत के स्वर के अवशेष एक ईंट पर हमें लिखा हुआ मिला था सारे गामा, जिसे हमने शास्त्रीय संगीत की उपाधि दी। शास्त्रीय संगीत के साक्ष्य अग्रोहा हिसार से मिले हैं। अब हमें क्या मिला है, देखो हिस्ट्री में हम कभी भी किसी भी चीज को जब जो किसी भी कोई भी साक्ष्य हमें मिलता है, किसी भी चीज के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है, तो हम उसे अभिलेख बोलते हैं। मतलब जो ये अभिलेख मिला था सारे गामा का नौवीं शताब्दी में, सबसे पहले कहाँ मिला था? हिसार अग्रोहा में। हमें मृदु भांड में मिला था। मृदु भांड इज़ बेसिकली मिट्टी के बर्तन। मृदु भांड हम किसे बोलते हैं? मिट्टी के बर्तन को। हर घर में यूज़ होता था मृद भांड, मतलब मिट्टी का बर्तन। अब नौवीं शताब्दी में जब हमें ईंट पे लिखे हुए सारे गामा मिला तो हमने ये देखा कि संगीत के स्वर मिले थे। तो हमने ये देखा कि नौवीं शताब्दी में हर घर में संगीत फैल चुका था। उसके बाद हमारी बात आती है ग्यारहवीं शताब्दी की। ग्यारहवीं शताब्दी में हम लोग महमूद गजनवी का हल्का सा करेंगे कि महमूद गज, गजनवी ने एक हजार एक से लेके एक हजार सत्ताईस तक सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया। सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया। क्वेश्चन आ जाता है कि महमूद गजनवी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? सत्रह बार। 1014 में महमूद गजनवी ने स्थानेश्वर कुरुक्षेत्र पर आक्रमण किया था, जब राजा हमारे वहाँ पर थे जयपाल।
और इन्होंने राजा जयपाल पर भी 1014 में आक्रमण किया। इन्होंने क्या किया उस समय? मूर्ति चोरी करी थी, जो जो किस चीज़ की मूर्ति थी? चक्र स्वामी की मूर्ति थी, जो कि किस चीज़ से रिलेटेड था? भगवान विष्णु से। और ऐसा माना जाता है कि इन्होंने उस समय मूर्ति जब चोरी करी थी, वहाँ से उठा ली थी, उसको मक्का मदीना की सीढ़ियों पर लगवाया था। मक्का मदीना की सीढ़ियों पर इन्होंने उस मूर्ति को लगवाया था। उस मूर्ति का नाम क्या है? चक्र स्वामी। क्वेश्चन आ जाता है कि महमूद गजनवी ने स्थाने स्थानेश्वर से कौन सी मूर्ति चोरी करी थी? चक्र स्वामी की। उसके बाद हमारे पास इसको क्या बोला जाता है? महमूद गजनवी को मूर्ति भंजक कहा जाता है कि ये जब भी कोई भी मूर्ति देखता था ना तो ये उसको नष्ट कर देता था, इसलिए इसको मूर्ति भंजक भी कहा गया है। अब बात आती है हमारे पास 1025 की। 1025 में इसने सोमनाथ को लूटा, जहाँ राजा भीम एक का शासक था, भीम प्रथम। 1014 में तो इसने कुरुक्षेत्र पे आक्रमण किया, जैसा कि हमने अभी स्टडी किया है। फिर 1025 में आया और इसने किस पर शासन किया? सोमनाथ। सोमनाथ को लूटा, जहाँ राजा भीमवन गुजरात के रहने वाले, सोमनाथ गुजरात में है। चौहान वंश की जो जो चौहान वंश है, उसकी स्थापना किसने करी थी? अनंगपाल द्वितीय, अनंगपाल तोमर या फिर सूरजपाल। तीनों एक ही आदमी के नाम है। चौहान वंश की स्थापना करी थी अनंगपाल द्वितीय, अनंगपाल तोमर और सूरजपाल ने। सूरजपाल ने ही फरीदाबाद में सूरजकुंड के मेले का निर्माण कराया था, जो कि फरवरी के महीने में लगता है, जिसमें international fairs and national state से हमारे पास लोग अपने व्यापार को प्रदर्शित करते हैं, कुछ लोग आ, सेल भी करते हैं, कुछ लोग जस्ट डिस्प्ले करते हैं, जो मेला हमारा फरीदाबाद में लगता है। उसकी शुरुआत करी थी सूरजपाल ने। एंड तोमर वंश का संस्थापक था अनंगपाल। अनंगपाल जो क्या था, तोमर वंश का संस्थापक था। अब बात आते हैं तोमर वंश को चौहान वंश हरा देता है। तोमर वंश को चौहान वंश हरा देता है, तो हमारे पास चौहान वंश आ जाता है। चौहान वंश का राजा कौन था? पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान ने स्थापना करी थी चौहान वंश की। अब ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का युद्ध हो जाता है, पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद गोरी। मोहम्मद गोरी जो है वो ये सोच लेता है कि मोहम्मद गोरी जो था, मोहम्मद गोरी गोर का शासक होता था, और इसने ये देखा कि महमूद गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया, तो भारत पर आक्रमण करना बहुत आसान है, परंतु ऐसा था नहीं। तो इसने पहले तो 1178 पर पाटन गुजरात में आक्रमण किया, जब भीम वन वहाँ पे क्या, भीम टू वहाँ पे क्या था, भीम टू शासक था, और भीम वन में उसका भाई जब हरा दिया था तो ये बदला लेने के लिए बैठा था अपने भाई का। तो मोहम्मद गोरी का जो 1178 का आक्रमण था वो बर्बाद गया, भीम टू, भीम टू ने मोहम्मद गोरी को हरा दिया। फिर मोहम्मद गोरी आया ग्यारह सौ इक्यानवे में, तेरह साल के बाद। पहले 1178 में आक्रमण किया था मोहम्मद गोरी ने, फिर आता है ग्यारह सौ इक्यानवे में। ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था तराइन का प्रथम युद्ध।
तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद गोरी। इसमें मोहम्मद गोरी हार गया था। तेरह साल बाद भी परिश्रम करने के बाद जब दोबारा उसने आक्रमण किया, वो तभी भी हार गया। ये जो प्रथम विश्व युद्ध प्रथम तराइन का युद्ध था, ये पृथ्वीराज चौहान ने जीता था और इस, इनकी मदद की थी राजा राजा जयचंद ने, जो कि गढ़वाल वंश से थे। क्वेश्चन आता है, राजा जयचंद की मदद से पृथ्वीराज चौहान ने तराइन का पहला युद्ध जीता था एंड इनको हेल्प मिली थी हांसी के गोविंद राय से, पृथ्वीराज चौहान को। अब बात आ जाती है तराइन तराइन में घने जंगल होते थे, फॉरेस्ट होते थे। अब बात करते हैं कि पृथ्वीराज चौहान जब तराइन का प्रथम युद्ध जीत गया तो उसने खुशी प्रकट की और इस खुशी को प्रकट करने के लिए उसने एक पार्टी रखी जिसमें उसने अपने नाना जी नाना जी एंड राजा जयचंद, गोविंद राय एंड अपने जितने भी सैनिक थे सबको आमंत्रित किया। अनंगपाल जो इसके नाना थे जिन्होंने दिल्ली बसाई थी एंड उस पार्टी में राजा जयचंद की बेटी भी आई थी जिसका नाम था संयोगिता। संयोगिता राजा जयचंद की बेटी थी एंड बात करें तो पृथ्वीराज चौहान का जो दिल था वो उनकी डॉटर संयोगिता पर आ गया था, उनकी बेटी। तो उन्होंने अपने नाना जी से बात करी तो उनके नाना जी ने ऐसा करने से मना कर दिया था। तो उन्होंने सोचा कि नाना तो कुछ दिन के ज़िंदगी तो मुझे देखनी है। तो वो क्या करा पृथ्वीराज चौहान ने, पृथ्वीराज चौहान राजा जयचंद जिन्होंने उनकी मदद की थी कि बेटी को लेकर भाग जाता है। पृथ्वीराज चौहान संयोगिता को लेकर भाग जाता है। इस बदले के लिए राजा जयचंद मोहम्मद गोरी के कान भर देता है, ये वो एंड ऑल, मेरी लड़की को लेके भाग गया, आप उससे बदला लेना। तो मोहम्मद गोरी सोचता है कि हो सकता है वो झूठ बोल रहा हो, लेकिन अपनी बेटी के बारे में गलत कोई नहीं बोलता। तो राजा जयचंद दोबारा पत्र लिखता है कि उसकी बेटी को लेकर जो पृथ्वीराज चौहान है वो अब आता है तराइन का दूसरा युद्ध। तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था एंड ये अगेन पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद गोरी के बीच हुआ था। जब तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था तो राजा जयचंद ने पृथ्वीराज चौहान की की मदद करी थी, लेकिन जीतने के बाद जब पृथ्वीराज चौहान ने पार्टी रखी तो वो राजा जयचंद की ही बेटी को लेकर भाग गया था। तो इसके लिए जो है अब मदद करेगा राजा जयचंद। राजा जयचंद अब किसकी मदद करेगा? मोहम्मद गोरी की, और मोहम्मद गोरी इस युद्ध को जीत जाएगा विद the help of राजा जयचंद। फिर आता है ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध। यह युद्ध हुआ था राजा जयचंद और मोहम्मद गोरी के बीच एंड मोहम्मद गोरी इस युद्ध में जीत गया था। पृथ्वीराज चौहान अजमेर का शासक था। पृथ्वीराज चौहान अगर बात की जाए पृथ्वीराज चौहान कहाँ का शासक था, तो पृथ्वीराज चौहान अजमेर का शासक था।
1215 ईस्वी में हुआ तराइन का तीसरा युद्ध, जो कि था इल्तुतमिश और यलदोज और कुबाचा के बीच। ये दोनों मोहम्मद गोरी के सेनापति थे। ये युद्ध था जो जीता था वो इल्तुतमिश ने जीता था। तेरहवीं शताब्दी में जो फ़ेमस थी वो थी रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान का शासनकाल रहा है 1236 से लेकर 1240 तक। दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाली पहली महिला शासिका थी। ये क्वेश्चन एग्ज़ाम्स में आते हैं कि दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाली प्रथम महिला शासिका कौन थी? ये थी रजिया सुल्तान। इसके पिता का नाम था इल्तुतमिश। गुलाम वंश की शासिका थी। कई बार पूछ लिया जाता है कि रजिया सुल्तान किस वंश की शासिका थी, तो आपको बोलना पड़ेगा कि वहाँ गुलाम वंश की शासिका थी। रजिया सुल्तान का मकबरा कैथल में है, क्योंकि कैथल में ही इनके भाई ने इनकी मौत कर दी थी। एंड जो रजिया सुल्तान की स्टोरी है वो हम देखते हैं। रजिया सुल्तान का एक प्रेमी था जिसका नाम था याकूत। एंड रजिया सुल्तान ने जिससे शादी करी थी वो थी, वो था अनलतुनिया, अल्लतुनिया, ठीक है। तो गाइज रजिया सुल्तान ने याकूत को आमिर आखुर की उपाधि दी थी। क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में कि रजिया सुल्तान ने याकूत को कौन सी उपाधि दी थी? It was आमिर ए आखुर, जिसका मतलब होता है घोड़ों का सरदार। एंड इसने अलंतुनिया को अलंतुनिया को इसने पंजाब भटिंडा का सूबेदार बना दिया था, ताकि दोनों के बीच अगर मुठभेड़ पैदा होती है, क्योंकि एक लड़की के अगर चाहने वाले दो हैं तो उनके बीच अक्सर युद्ध होने की संभावना होती है, तो ये नहीं चाहती थी अलंतुनिया हार जाए, इसलिए इसने पहले ही उसको सूबेदार बना दिया था। रजिया सुल्तान ने अलंतुनिया से शादी कर ली थी और इस, इसको ये डर था कहीं भी इसका भाई रजिया सुल्तान का भाई बैरम शाह ना माने, तो इसने अलंतुनिया को सिखाया कि तुम एक लेटर लिखो मेरे भाई को, पत्र लिखो, उसमें ये कहो कि मैंने तुम्हारी बहन को अपने शिकंजे में ले लिया है, अगर ये मुझसे शादी नहीं करेगी तो मैं इसको मार दूँगा। ऐसा लिखकर वो पत्र उसको भेजता है और उसके भाई को पता लग जाता है कि रजिया सुल्तान ने शादी कर ली अलंतुनिया से। अब जब रजिया सुल्तान के प्रेमी याकूत को ये बात पता लगती है तो काफी रोता भी है। एंड 1240 में बैरम शाह ने, फिर जब वो वापस लौटती है तो 1240 में बैरम शाह ने अपनी बहन रजिया सुल्तान की क्या कर दी, हत्या कर दी। एंड जो याकूत कैथल में इसकी हत्या हुई थी और याकूत ने जो उसका पति था अलंतुनिया उसकी हत्या कर दी थी, उसको मार दिया था। अब आती है रजिया सुल्तान का मकबरा, मकबरा कहाँ है, तो आप कैथल लगाएँगे उसको, क्योंकि कैथल में इसकी मौत हुई थी और कैथल में इसका मकबरा बनाया गया था। रजिया सुल्तान का मकबरा, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, कहाँ पे है, कैथल में है। उस बलबन। बारह सौ पैंसठ ईस्वी में बलबन ने मेवात पर आक्रमण किया। बलबन मेवातियों को हराने के लिए आया था। बारह सौ छियासठ ईस्वी में बलबन राजा बना। बलबन का बेटा कौन था? मोहम्मद, जो कि मेवातियों के द्वारा मार दिया गया था। बलबन बारह सौ छियासठ में राजा बना। इसने ब्लड और आयरन पॉलिसी, जिसका हिंदी में क्या कहते हैं, लोहे एवं रक्त की नीति अपनाई। ऐसे इसलिए क्यों किया? क्योंकि ये मेवातियों को पूरी तरह नष्ट करना चाहता था। गोपाल गिरी का मकबरा जो कि गुरुग्राम में है, वो बलबन ने ही बनवाया था। गोपाल गिरी का मकबरा जो कि गुड़गांव में है, गुरुग्राम गुड़गांव का नाम है, जिसको बलबन ने ही बनवाया था। फिर आता है फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक का शासनकाल तेरह सौ इक्यावन से लेके तेरह सौ अट्ठासी तक रहा, मतलब ये इस शासनकाल में राजा रहा था। फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ इक्यावन में फतेहाबाद को बसाया था। तेरह सौ इक्यावन में इसने किसको बताया था? फतेहाबाद को। फतेहाबाद इसने अपने पुत्र अपने पुत्र के नाम फतेह खां के नाम पे ये शहर बसाया था। बंगाल से जीत कर आया था, फतेहाबाद में रुका था इकदार स्थान पर। अपने बेटे के जन्म फतेह खां के नाम पर इसने फतेहाबाद शहर को बसाया था। तेरह सौ चौवन में ही इसने हिसार को बसाया था। मतलब फतेहाबाद को भी बसाने वाला और हिसार को भी बसाने वाला कौन था? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक ने हिसार को बसाया था, जिसका फारसी भाषा में अर्थ होता है दुर्ग, और जिसको हम क्या कहते हैं? हिसार ए हिसार ए फिरांजा। हिसार चार गेट के लिए प्रसिद्ध भी है, दिल्ली गेट, गो, Delhi gate, Mori gate, Nagauri gate और तलाकी गेट। फिरोज शाह तुगलक ने गुजरी का महल बनवाया था। गुजरी का महल किसने बनाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। किसी समय यह महल दिल्ली सल्तनत की सबसे अच्छी इमारत था। प्राचीन काल में दिल्ली सल्तनत की सबसे अच्छी इमारत कौन रहा है? गुजरी महल। लेकिन ऐसा माना जाता है कि एक बार किसी की शादी थी तो गुजरी महल में बारात ठहरी थी। रात भर ठहरने पर सुबह कोई भी जो आदमी था वो ज़िंदा वापस नहीं करा। तब ये जो गुजरी महल है इसको खंडर कर दिया गया था और आज भी खंडर ही है। हिसार में क्या है? लाट की मस्जिद भी हिसार में है, चालीस हाफिज का मकबरा भी हिसार में है। फिरोज शाह तुगलक ने हिसार में हरनी खेड़ा बसाया था। जो हिसार का हरनी खेड़ा है वो भी फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था। फिरोज शाह तुगलक के समय हरियाणा में गहाना विद्रोह गोहाना विद्रोह हुआ था। गोहाना कहाँ पे है? सोनीपत में है। अगर पूछा जाए फिरोज शाह तुगलक के समय हरियाणा में कौन सा विद्रोह हुआ था तो वो हुआ था गोहाना विद्रोह। और गोहाना जो कि सोनीपत में है, यहाँ की जलेबियाँ बहुत प्रसिद्ध है, ऐसा कहा जाता है। जलेबियाँ गोहाना की बहुत फ़ेमस है। फिरोज शाह तुगलक ने जो हिंदुओं का अच्छा शासक नहीं था, क्योंकि यह हिंदुओं को मुस्लिम मुसलमान बनाना चाहता था। हरियाणा में सबसे ज़्यादा मुसलमान कहाँ है? मेवात में। इसीलिए मेवात को हरियाणा का मिनी पाकिस्तान ऑफ़ मिनी पाकिस्तान कहा जाता है, मतलब मिनी पाकिस्तान ऑफ़ हरियाणा, मेवात।
फिरोज शाह तुगलक को नहर निर्माता और नगर निर्माता कहा जाता है क्योंकि इसने काफ़ी सारे नगर बसाए थे, नहरों का निर्माण कराया था। इसलिए फिरोज शाह तुगलक को नहरों का निर्माता और नगर निर्माता कहा जाता है। उसके बाद आता है तैमूर लंग। तेरह सौ अठानवे में तैमूर लंग ने हरियाणा पर आक्रमण किया था। अब इसका नाम लंग क्यों पड़ा? ये हल्का सा लंगड़ा था, इसलिए लोगों ने इसका नाम लंग जोड़ दिया था। यह सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, दिल्ली से होता हुआ आया, इसने अटैक किया। तैमूर लंग का सेनापति कौन था? खिजरे खां। खिजरे खां का मकबरा कहाँ पे है? सोनीपत में। ये क्वेश्चन भी आता है। तैमूर लंग का सेनापति कौन था? खिजरे खां, जिसने बाद में सैयद वंश की स्थापना की। खिजरे खां कौन था? सैयद वंश की स्थापना करने वाला संस्थापक। अब आता है खिजरे खां। खिजरे खां ने 1414 में एक वंश बसाया था जिसका नाम था सैयद वंश। इसका शासनकाल रहा है 1414 से लेके चौदह तक। खिजरे खां का मकबरा कहाँ पे? हरियाणा में सोनीपत पे है। एकमात्र यही वंश था जो कि शिया का अनुयायी था। शिया लोग जो होते हैं वो बहुत कट्टर नहीं होते, नॉर्मल टाइप के लोग होते हैं। स्वामी का भक्त था। भारत से कर इकट्ठा कर तैमूर लंग के बेटे शाहरुख को भेज दिया करता था। इसने उपाधि ली थी रैयत ए आला की। क्वेश्चन पूछा जाता है, खिजर खान ने किसकी उपाधि ली थी? रैयत ए आला की। उसके बाद आती है सोलहवीं शताब्दी। बाबर ने आक्रमण किया था 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। बाबर ये युद्ध इसलिए जीत गया था क्योंकि बाबर ने इस युद्ध में तोपों का यूज़ किया था। बाबर के दो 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 दोपची सहायक जिनका नाम था अली और मुस्तफ़ा। अली और मुस्तफ़ा ने बाबर की मदद करी थी, जिसकी वजह से पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर जीत गया था। युद्ध स्थल पर मारा गया पहला राजा कौन था? ये क्वेश्चन आता है, युद्ध स्थल पर मारा गया पहला राजा कौन था? इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी का मकबरा कहाँ पे है? तभी इब्राहिम लोदी का मकबरा कहाँ बना दिया गया था? पानीपत में। बाबर ने पंद्रह सौ बाबर बाबर ने पानीपत प्रथम युद्ध 1526 जीतने पर काबुली बाग मस्जिद बनवाई थी, जो कि पानीपत में ही है। शेख बू अली शाह कलंदर की दरगाह भी पानीपत में है, हाली की दरगाह भी पानीपत में है। बाबर से दो हरियाणा के शासक थे, वो टकराए थे, जिनका नाम क्या है? हसन खां मेवाती, ये मेवात से था, और ये है मोहन सिंह भंडार, जो कि कैथल से थे। शहीद हसन खां मेवाती कॉलेज कहाँ है? शहीद हसन खां मेवाती कॉलेज मेवात में है। तावड़ू मेवात जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, तावड़ू जो कि मेवात से था, इसने अंग्रेज़ों का साथ दिया था। अब आता है पंद्रह सौ छप्पन। पंद्रह सौ छप्पन में क्या हुआ था? पानीपत का दूसरा युद्ध। ये था अकबर और हेमचंद्र विक्रम आदित्य के बीच में।
अकरम, अकबर का जन्म 1542 ईस्वी में अमरकोट में हुआ था। 14 फरवरी 1556 को अकबर का राज्य अभिषेक हुआ था कलानौर में। ब्लैक डे हमारा कब था? पुलवामा अटैक, जिसको हम ब्लैक डे बोलते हैं, 14 फरवरी 2019 को ये हुआ था। उसके बाद आता है हेमू। हेमू रेवाड़ी का शासक था। हेमू किसका नाम है? हेम, हेमचंद्र विक्रमादित्य का शॉर्ट फॉर्म है हेमू। इसे नमक व्यापारी के नाम से भी जाना जाता था। 1556 में हुमायूं की मृत्यु हो गई थी तो हेमू ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक हेमू ही था, जिसका पूरा नाम क्या है? हेमू चंद्र हेमूचंद्र विक्रमादित्य। दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला अंतिम हिंदू शासक कौन था? ऐसा क्वेश्चन आता है। आंसर लिखना है आपको, अंतिम हिंदू शासक था हेमू। अकबर का 1556 में नेतृत्व किसने किया था? बैरम खान ने। बैरम खां। ऐसा क्वेश्चन आता है कि अत्याचारी बैरम खां किसका सेना, किसकी सेना में रहता था? अकबर की सेना में, क्योंकि इसने, तभी तो इसने अकबर की हेल्प करी थी। हेमू का मकबरा भी पाकिस्तान में है। अकबर का समकालीन सूरदास था। अकबर का समकालीन सूरदास था। सूरदास ने सुरसागर लिखी थी। हरियाणा में हरियाणा में सूरदास का संबंध सीही गाँव से है, जो कि फरीदाबाद में है। सीही गाँव से सूरदास सीही, सैसे सूरदास ऐसे सीही, आप इसको याद कर सकते हैं, फरीदाबाद में है। सूरदास जी एक बार गऊ घाट गए थे, जो कि आगरा में है, उत्तर प्रदेश में। वहाँ यह एक आदमी से मिले जिनका नाम था बल, बल्लभाचार्य। बल्लभाचार्य उनके विचारों से प्रेरित होकर इन्होंने उसको अपना गुरु मान लिया। तो सूरदास ने जो सबसे प्रसव प्रथम गुरु बनाया था, फ़र्स्ट प्रायोरिटी किसको जाती है? बल्लभाचार्य को। सेकंड गुरु इन्होंने हरिदास को भी बनाया था। बल्लभाचार्य को इन्होंने गुरु माना था, अपना प्रथम गुरु। तब बल बल्लभाचार्य ने इनको मथुरा के जितने भी मंदिर थे उनको सौंपने की अनुमति सूरदास को दे दी थी। अब आता है हमारे पास सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में करनाल का युद्ध। करनाल का युद्ध मोहम्मद शाह रंगीला और नादिर शाह के बीच हुआ था। नादिर शाह जो है वो कोहिनूर ले गया था और मयूर सिंहासन, जिसका दूसरा नाम है तख्ते ताउस। कोहिनूर हीरा जो कि गोलकुंडा खान से निकाला गया था। गोलकुंडा खान जो कि हमारे पास आंध्र प्रदेश में है, वहाँ से निकाला गया था कोहिनूर का हीरा। और कोहिनूर को, कोहिनूर का हीरा कौन लेके गया था? मोहम्मद शाह रंगीला। नादिर शाह ईरान का नेपोलियन था। अगर ऐसा आ जाए ईरान का नेपोलियन कौन था, तो वो आएगा नादिर शाह। बंगाल का नेपोलियन कौन है? समुद्रगुप्त। ये क्वेश्चन भी आता है। अब नेपोलियन कहाँ का राजा था, ऐसा क्वेश्चन आ जाता है। Nadir Shah real Napoleon France का था, वो फ्रांस का, जिसका पूरा नाम था नेपोलियन बोनापार्ट, फ्रांस का राजा था। नेपोलियन के जीवन का अंतिम युद्ध था 1815 का वाटरलू युद्ध। फिर आता है 1761 में पानीपत का तीसरा युद्ध, जो अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हुआ। मराठों का नेतृत्व किसने किया? सदाशिव राव ने किया था। इस युद्ध के बाद मराठों, मराठे जो थे वो भारत से पूरी तरह से पतन हो चुके थे और ये युद्ध जीता था अहमद शाह अब्दाली ने।
देवी तालाब का शिव मंदिर। देवी तालाब का शिव मंदिर जो पानीपत का तीसरा युद्ध था उसके जीतने के बाद बनाया गया था। देवी तालाब का शिव मंदिर कहाँ पे है? पानीपत में। जो हरियाणा था वो मराठों के हाथों में था। सत्रह सौ छप्पन से सत्तावन के बीच हरियाणा मराठों के हाथों में था और मराठों ने हरियाणा को अंग्रेज़ों को दे दिया था। और उस कौन सी संधि के तहत दिया था? सुरजी अंजन गाँव संधि के तहत उन्होंने क्या किया था? हरियाणा को अंग्रेज़ों को दे दिया था। अब बात आती है कि हरियाणा किस शासनकाल में अंग्रेज़ों के पास था। तो उन्नीस सौ, अठारह सौ नौ से लेकर 1810 तक कंप्लीटली हरियाणा जो था वो अंग्रेज़ों के अधीन था। क्वेश्चन आता है, जॉर्ज थॉमस ने अपनी राजधानी किसे बनाया था? हांसी को। सत्रह सौ सतानवे से अठानवे में जॉर्ज थॉमस ने अपनी राजधानी हांसी को बनाया था। असीरगढ़ का किला या फिर कहो हांसी का किला, ये किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने। ऐसे आ जाता है, असीरगढ़ का किला कहाँ पे है? या फिर हांसी का किला किसने बनवाया था? पृथ्वीराज चौहान ने। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को अंग्रेज़ों ने नाम दिया था, सैनिक विद्रोह माना था। वीर साव, वीर सावरकर जी ने इसे प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नाम दिया था। यह क्रांति अंबाला कैंट से स्टार्ट हुई थी। इसकी जो डेट फिक्स हुई थी क्रांति की, वो थी इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन, लेकिन ये डेट से पहले ही शुरू हो गई थी दस मई अठारह सौ सत्तावन को। तत्कालीन कारण क्या था? चर्बी वाले कारतूस, मतलब एक तरफ़ तो सुअर की चर्बी लगी रहती थी और एक तरफ़ गाय की। हिंदू भी नाराज़ थे और मुस्लिम भी नाराज़ थे। क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? हडसन ने, लॉर्ड कैनिंग ने और बहादुर शाह ज़फ़र। भारत भारतीयों द्वारा नेतृत्व किया गया था बहादुर शाह ज़फ़र ने। योग्य नेतृत्व की कमी होने के कारण हम युद्ध हार गए, हम ये युद्ध हार गए थे। अगर ये युद्ध नहीं हारते तो हमारा जो देश था वो इसी वक्त आज़ाद हो गया होता। बल्लभगढ़ फरीदाबाद से नेतृत्व किया था राजा नाहर सिंह ने, जिसे बल्लभगढ़ का शेर भी कहा जाता है। बल्लभगढ़ का शेर किसे कहा जाता है? राजा नाहर सिंह को। झज्जर से किया था अब्दुल रहमान खान ने। मेवात मेवात से नेतृत्व किया था सदरुद्दीन मेवाती ने। रेवाड़ी से किया था राव तुलाराम राव तुलाराम का भाई था गोपाल। दोनों ने अंग्रेज़ों अंग्रेज़ों से टकराव किया था। कहाँ पे टकराव किया था? ये क्वेश्चन आ जाता है। नासिर, नासिरपुर नारनौल में। इस युद्ध के बाद मतलब इस टकराव के बाद गोपाल की डेथ हो गई थी और राव तुलाराम अफ़गानिस्तान चले गए थे। राव तुलाराम की मृत्यु हो जाती है काबुल में तेईस सितंबर, जब मनाया जाता है शहीदी दिवस। शहीदी दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? राव तुलाराम राव तुलाराम की याद में शहीदी दिवस तेईस सितंबर।
तेईस मार्च 1931 को फांसी हुई थी किसको? भगत सिंह, राजगुरु एंड सुखदेव को। अभी रिसेंटली हुई थी। तीस जनवरी को हम लोग महात्मा गांधी को नथुराम गोडसे ने क्या मार दी थी? गोली मार दी थी। उस दिन भी शहीद दिवस कुछ करके मनाया जाता है। सत्ताईस फरवरी को जो दिवस है वो किसकी याद में मनाया जाता है? चंद्रशेखर आज़ाद की याद में। मैं नास्तिक क्यों? ये किसने लिखी थी? भगत सिंह की रचना थी ये, मैं नास्तिक क्यों? पानीपत, इमाम अली कलंदर पानीपत से नेतृत्व किया था इमाम इमाम अली कलंदर ने। खरखोदा जो कि रोहतक मंडल के गाँव के, रोहतक के अंदर आता है, उस वहाँ से किया था विसा, विसारत अली ने। फिर आता है मोहम्मद आज़म, हिसार से मोहम्मद आज़म थे। फिर आता है कांग्रेस कैसे आई? कांग्रेस अठारह में आई थी। 28 दिसंबर अठारह में गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में आई थी। आनी तो ये थी पुणे में, लेकिन पुणे में उस समय प्लेग फैला हुआ था तो इसका स्थान बदल कर ये कहाँ पे आई थी? गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। कांग्रेस के पहले अधिवेशन में बहत्तर लोगों ने हिस्सा लिया था, जिसका हरियाणा से नेतृत्व किया था राय बहादुर लाला मुरलीधर ने। तो हरियाणा में कांग्रेस भी लेके आने वाले यही थे राय बहादुर लाला मुरलीधर, जो कि हमारे कहाँ से हैं? पलवल से। उसके बाद हमारे पास क्या है? भारत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संस्थापक। भारतीय राष्ट्रीय, भारत में कांग्रेस लाने वाले संस्थापक कौन है? ए ए ओ ए ओ ह्यूम, जिसको हम क्या बोलते हैं? एलन ओक्टेव ह्यूम भी नाम, ह्यूम नाम से भी जानते हैं। अंग्रेज़ों का वायसराय उस वक्त लॉर्ड डफरीन था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन की अध्यक्षता की थी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। हरियाणा में कांग्रेस जब आई थी, उस वक्त टाइम था अठारह सौ छियासी। कंप्लीटली अगर बात करें, भारत में आई थी अठारह में, नेक्स्ट ईयर कांग्रेस आई थी अंबाला में, मतलब हिस्सा हरियाणा में कब आई थी? अंबाला में आई थी और अठारह सौ छियासी में, जो कि किन के वजह से आई थी? वो है राव बहादुर लाला मुरलीधर। अठारह में कांग्रेस आई थी हिसार और रोहतक में, बाय लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय की कर्म भूमि कौन सी है? हिसार। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी भी कहा जाता है। 1888 में जब इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था तो हरियाणा से उनका नेतृत्व किया था लाला लाजपत राय ने। 1888 में कांग्रेस की सभा की अध्यक्षता की थी तुर्राबाज खान ने। 1907 में कांग्रेस पूरे हरियाणा में फैल गई थी। केवल छियासी में तो आई थी अंबाला में। उन्नीस सात, उन्नीस सौ सात में कांग्रेस पूरे हरियाणा में फैल चुकी थी। 1907 में सूरत सूरत अधिवेशन हुआ था, जिसमें जो कांग्रेस थी वो दो जुटों में बट गई थी, नरम दल एंड करम दल। 1907 में लाला लाजपत राय को मांडले जेल भेजा गया। प्रथम विश्व युद्ध स्टार्ट हुआ 1914 से 1918 तक चला। 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी भारत आए थे और ये महात्मा गांधी अब्दुल्ला नामक व्यक्ति का केस लड़ने अफ्रीका गए हुए थे।
इसीलिए 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस भी मनाया जाता है। सेना में भर्ती करने वाला सार्जेंट किसे कहा जाता है? महात्मा गांधी ने जैसे ही अफ्रीका से आए, उन्होंने ये कहा था भारतीयों को कि तुम सेना में भर्ती हो जाओ। लेकिन नेकीराम शर्मा ने इस बात का क्या करा? विरोध किया। नेकीराम शर्मा का जन्म चार सितंबर अठारह में कैलंगा रोहतक में हुआ था। इन्होंने पत्रिका लिखी थी संदेश, जो कि किसकी पुस्तक है? नेकीराम शर्मा की पत्रिका है संदेश। अंग्रेज़ों ने महात्मा गांधी को केसर अहिंद की उपाधि दी थी। केसर अहिंद की उपाधि महात्मा गांधी को अंग्रेज़ों द्वारा मिली थी। उसके बाद आता है 1919 का रॉल्ट एक्ट। रोल्ट एक्ट कानून, जिसे हम काला कानून के नाम से भी जानते हैं। इसमें क्या होता था, ना अपील, ना वकील, ना दलील, शक के हिसाब से लोगों को गिरफ़्तार किया जाता था। 10 अप्रैल 1919 को पलवल में महात्मा गांधी की गिरफ्तारी पहली बार हुई थी। एक्चुअल में ये गिरफ्तारी नहीं थी। 19 अप्रैल 10 अप्रैल 1919 एग्ज़ाम में हमें लगा के आना है 10 अप्रैल 1919 फिर इनकी जो दूसरी बार गिरफ्तारी हुई थी वो हुई थी 30 जुलाई 1919 हिसार से गिरफ़्तार हुए थे। 1920 में अधिवेशन हुए रोहतक और भिवानी में। महात्मा गांधी ने अंग्रेज़ सरकार के लिए शैतान शब्द का यूज़ किया था। महात्मा गांधी ने अंग्रेज़ सरकार लिए शैतान शब्द का यूज़ कब किया था? 20 अक्टूबर 1919 को। कर्ण का टीला है कुरुक्षेत्र में एंड कर्ण का किला है करनाल में। बहुत डिफरेंस है, कर्ण का टीला कुरुक्षेत्र, कर्ण का किला करनाल एंड कर्ण झील भी कहाँ है? करनाल। गौ कर्ण का तालाब, गौ कर्ण का तालाब कहाँ पे है? रोहतक में। गांधी ने स्पीच यहीं पे दी थी। गांधी ने रोहतक में कहाँ स्पीच दी थी? गौ कर्ण का तालाब पर। 1920 से 1922 असहयोग आंदोलन चला। इसी वक्त ये असहयोग आंदोलन हरियाणा में भी सेम टाइम में चला था। सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिसे नमक सत्याग्रह भी कहते हैं, इसमें यात्री थे 78। उसके बाद हमारे पास क्या है, हरियाणा से इसका जो नेतृत्व था वो किसने किया था? लाला सूरजभान ने। फिर दांडी मार्च यात्रा कब से कब तक चली थी? 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930। फिर आता है 1923 में यूनियनिस्ट पार्टी का गठन। यूनियनिस्ट पार्टी का गठन किसने किया था? सर छोटू राम ने। सर छोटू राम ने किया था with the help of Pajali Hussain, Fazli Hussain, sorry Fazli Hussain के साथ बन मिलकर। 1924 में जमींदारा लीग, जमींदारा लीग की स्थापना भी किसने करी थी? सर छोटू राम ने। सर छोटू राम 24 नवंबर 1881 गढ़ी सांपला रोहतक, मतलब 24 नवंबर 1881 गढ़ी सांपला रोहतक, जिसका नाम बदल कर अब क्या कर दिया है? छोटू राम नगर। सर छोटू राम ने लॉ ऑफ़ स्टडी की, लॉ ऑफ़ स्टडी, लॉ की स्टडी कहाँ से करी थी? आगरा से करी थी। सर छोटू राम ने लॉ की स्टडी करी थी आगरा से।
उन्नीस सौ सत्ताईस में अंग्रेज़ों ने राय बहादुर को उपाधि दी। राय बहादुर की उपाधि दी थी किसको? सर छोटू राम को। सर छोटू राम को अंग्रेज़ों ने उन्नीस सौ सत्ताईस में राय बहादुर की उपाधि दी। एंड उन्नीस सौ सैंतीस में सर की उपाधि मिली इन्हें। मार्केटिंग बोर्ड इन्होंने स्टार्ट किया था उन्नीस सौ अड़तीस में। उसके बाद इन्होंने उसके बाद उन्नीस सौ सैंतीस में यूनियनिस्ट पार्टी प्रांतीय विधानमंडल में चुनाव हुए, जिसमें 12 सीटों पर चुनाव हुए थे एंड आठ सीटों पर कांग्रेस कांग्रेस ने जीता था। पंजाब और हरियाणा से जिस सीट, जो सीट थी, वो उन्नीस सौ सैंतीस में यूनियनिस्ट पार्टी के चुनाव सिकंदर हयात के नेतृत्व में हुआ था। सिकंदर हयात के नेतृत्व में यूनियनिस्ट पार्टी में उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव हुए। 1946 में यूनियनिस्ट पार्टी को विलय कर लिया गया, मिला दिया गया किस पार्टी में? कांग्रेस पार्टी में, जिसकी अध्यक्षता किसने करी थी? चौधरी लहरी सिंह ने चुनाव लड़ा था। उन्नीस में हमारा देश आज़ाद हुआ। अब हम बात करेंगे जब आज़ाद हुआ तब कैसे क्या प्रचलित थी, क्या कुछ था। देखो उन्नीस में जब भारत आज़ाद हुआ तो महात्मा गांधी मेवात आए। मेवात में बहुत ज़्यादा मुस्लिम रहते हैं, इसलिए हरियाणा का मिनी पाकिस्तान मेवात को कहा जाता है। महात्मा गांधी ने मेवातियों को कहा कि तुम लोग भा, मतलब भारत मत छोड़ो, पाकिस्तान मत जाओ। सत्यमेव जयते का जो नारा था वो किसने दिया था? महात्मा गांधी ने। मेवात की घोषणा 2 अक्टूबर 2004 में हुई थी, लेकिन इसको बनाया गया था जिला 4 अप्रैल 2005 में, जिसका अब नाम नूह है। प्राचीन नाम था इसका सत्यमेवपुरम। बौद्ध साहित्य, बौद्ध साहित्य से हमें पता लगता है रोहतक और अग्रोहा का वर्णन दिव्यावदान साहित्य से। और बौद्ध साहित्य का एक दूसरा क्या है? मजी निकाय साहित्य। उसके बाद है नकुल दिग्विजय। नकुल दिग्विजय महाभारत काल का, जिससे हमें रोहतक का वर्णन मिलता है। अठारह से उन्नीस सौ छियासठ तक पंजाब के पास था हरियाणा, मतलब अठारह से उन्नीस सौ छियासठ तक हरियाणा जो है वो पंजाब का हिस्सा रहा है। कल्याण खां गुडियानी से जो थे वो ख्याल गायक थे। इनके गुरु कौन थे? होद खां। इनका बेटा कौन था? हाफिज का, जो कि वो भी ख्याल गायक था। अंचल खां चतुराग संगम से बिलोंग करते थे, ये दिल्ली से थे। पेवा, पेवा जो एक कुरुक्षेत्र में है, यहाँ पे क्या लगता है? घोड़ों का व्यापार होता है। किस राजा के समय में यहाँ घोड़ों का व्यापार होता था? राजा मिहिर भोज। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ तो हरियाणा पंजाब का हिस्सा था, मतलब हरियाणा और पंजाब एक सिंगल राज्य था। उस समय जो पंजाब के सीएम थे वो कौन थे? भीमसेन सच्चर। भीमसेन सच्चर ने एक फॉर्मूला दिया था फॉर्मूला दिया था एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। और ये फॉर्मूला इसलिए दिया गया था क्योंकि जो हरियाणा में हरियाणा हरिया जो जैसे जो वहाँ पे लोग रहते थे उस समय हरियाणा और पंजाब में ऑफिशियल लैंग्वेज पंजाबी थी, लेकिन हरियाणा के लोगों को ऑफिशियल लैंग्वेज पंजाबी पसंद नहीं थी, क्योंकि कम समझ पाते थे उसको। इस बेसिस पर ही मोस्टली हमारे हरियाणा और पंजाब का विभाजन हुआ था। उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग आया था। राज्य पुनर्गठन एक ऐसा आयोग, आयोग, आयोग था जो कि भाषा के आधार पर राज्यों का गठन करता था, मतलब नए नए राज्य बनाता था भाषा के आधार पर। यह केवल हरियाणा राज्य के लिए स्पेशली नहीं आया था, इसने और भी राज्य बनाए थे। इसकी अध्यक्षता की थी फैजल अली ने। That's why इसका अनदर नेम क्या है? फैज फैजल अली आयोग। फैजल अली आयोग या फिर राज्य पुनर्गठन आयोग, जो कि अठारह में आया था। लेकिन इसने अपनी रिपोर्ट कब सौंपी थी? अठारह सौ उन्नीस सौ छप्पन में। उन्नीस सौ तिरपन में आया, तीन साल बाद इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी। ये भी क्वेश्चन आता है दोनों की रिपोर्ट कब सौंपी। उसके बाद आता है उन्नीस सौ छियासठ में पंजाब लोकसभा सदस्य होते थे सरदार हुक्म सिंह। सरदार हुक्म सिंह ने अनु सरदार हुक्म सिंह की अनुशंसा पर बने, मतलब हरियाणा जो था वो सरदार हुक्म सिंह की वजह से ही बना था। इन्होंने एक समिति की मांग की थी जिसका नाम था जेसी शाह समिति, जो कि बनाई गई थी तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ में। इस समिति में तीन सदस्य थे। इसने हरियाणा और पंजाब की सीमा तय की थी। हरियाणा को पंजाब का पैंतीस पॉइंट अठारह प्रतिशत हिस्सा दिया गया था। क्वेश्चन आता है कितना हिस्सा पंजाब का हरियाणा को मिला था? पैंतीस पॉइंट अठारह प्रतिशत। जेसी शाह समिति के तीन सदस्य थे, JC Shah, M Philip and S Dutt. राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने सत्रह राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण कृष्णन जो थे उस टाइम हमारे राष्ट्रपति हुआ करते थे। एंड जब भी देश में हम कोई नई चीज़ बना रहे हैं तो वो फाइनली जब पास की जाती है, वो राष्ट्रपति द्वारा पास की जाती है, तभी कोई कानून बनता है या तभी भी कोई हमारी न्यू स्टेट न्यू स्टेट जुड़ेगी, जो भी कुछ होगा फाइनल डिसीजन राष्ट्रपति द्वारा लिया जाता है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन उस समय राष्ट्रपति थे, तो राष्ट्रपति जी ने 27 अगस्त 1966 को मंजूरी दी थी हरियाणा को एक अलग राज्य बनाने की। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ। क्वेश्चन आता है हरियाणा राज्य का गठन कब हुआ था? एक जनवरी उन्नीस सौ एक नवंबर एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा का गठन हुआ था। इस समय हरियाणा को एक अलग राज्य बना दिया गया था पंजाब से हटाकर। उस वक्त हरियाणा में केवल सात मंडल थे। सात मंडल को याद करना बहुत आसान है। घर कहाँ है? घर ट्रिक है, घर जम्मू कश्मीर में, G H A R J K M. उस समय हरियाणा में केवल सात जिले थे, गुरुग्राम, हिसार, अंबाला, रोहतक, जींद, करनाल एंड महेंद्रगढ़।
अब इन जिलों को ही विभाजित करके हम अलग अलग ज़िले बनाएँगे, लेकिन जींद एक ऐसा जिला है जिसे आज तक किसी भी हिस्से में तोड़ा नहीं गया है। जींद जितना पहला था वो आज भी उतना ही है। बाकी सब हिस्सों से हमें अलग अलग राज्य मिले हैं और आज हमारे हरियाणा में टोटल बाईस ज़िले हैं, ज़िले मिले हैं। एंड सबसे जो नया निर्वाचित जिला है वो है हमारे पास चरखी दादरी। अब हमारे पास बात आती है कौन सा जिला हरियाणा में गठन के समय नहीं था। देखो गुरुग्राम था, हिसार था, अंबाला था, लेकिन पानीपत गठन के समय हमारे पास नहीं था। ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएँगे। हरियाणा का कुल क्षेत्रफल है चवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर, जो कि भारत का एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत है। दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार हरियाणा की जनसंख्या दो करोड़ पैंतीस लाख इक्यावन हजार चार सौ बासठ, जो कि भारत के according two point zero two point zero nine percent है। एंड क्वेश्चन हर जगह से आएगा। मेरे नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे आप नोट्स कम्प्लीटली ऐसे स्कैन कर सकते हो, यूँ के यूँ कॉपी कर सकते हो। पीडीएफ तो मेरे पास है नहीं अभी, आप इसको नोट डाउन कर लेना। एंड ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कुछ भी स्किप मत करना अगर आपको हरियाणा का कोई भी एग्जाम क्रैक करना है तो। अब बात करते हैं हम अलग अलग राज्य कब कैसे बने। 22 दिसंबर 1972 को, 22 दिसंबर 1972 को दो जिले बने, भिवानी और सोनीपत। 23 जनवरी 1973 को बना कुरुक्षेत्र। 26 अगस्त 1975 को बना सिरसा। 2 अगस्त उन्नीस सौ नवासी को बना फरीदाबाद, उनासी सॉरी उनासी को बना फरीदाबाद। एंड 1 नवंबर उन्नीस सौ उनासी को बना, इट्स नवासी एटी नाइन, नवासी को बना चार जिले K R Y P. K R Y P मतलब कैथल, रेवाड़ी, यमुनानगर एंड पानीपत। उसके बाद हमारे पास आता है हरियाणा का एकमात्र जिला पानीपत ऐसा था जो दो बार बनाया गया था, क्योंकि इसको एक बार बनाने के बाद दोबारा विलय कर दिया गया था, मतलब मिला दिया गया था, दोबारा फिर दोबारा बनाया गया। तो क्वेश्चन आ जाएगा कौन सा जिला ऐसा जिस दो बार बनाया गया, पानीपत। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे पंचकुला बनाया गया था। पंच, यहाँ पे भी पाँच, यहाँ पे भी पाँच एंड ये भी पाँच, पंचकुला। पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को बनाया गया था फतेहाबाद एंड झज्जर। पाँच अप्रैल, चार अप्रैल 2005 को कौन सा बना था, मेवात। पंद्रह अगस्त 2008 को बना था पलवल। चरखी दादरी हमारे पास बनाया गया था 16 नवंबर 2016 को। एंड ये हमारा अभी जो नया निर्वाचित है, जो सबसे लास्ट में बनाया गया है, बाईसवां जिला है। हरियाणा का नवनिर्वाचित जिला कौन सा है, चरखी दादरी, ये बाईसवें नंबर पर है और ये रोहतक मंडल के अंदर आता है। उन, उन्नीस सौ नवासी में मतदान देने की एज घटाकर 21 से 18 कर दी गई थी, इक्कीस इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा।
अब हमारे पास हम मंडल कैसे याद करेंगे? देखो हमारे पास छह मंडल हैं। घर पर कोई भी गेस्ट आएगा तो उसको हम क्या पिलाएँगे? कॉफ़ी। घर कॉफ़ी। ये घर तो सेम है, गुरुग्राम, हिसार, अम्बाला, रोहतक। ये है करनाल एंड कैथल। अब हरियाणा में कौन से दो ऐसे मंडल हैं जो अभी अभी ऐड हुए हैं? वो है कर, करनाल और कौन सा है फरीदाबाद। हरियाणा में दो मंडल ऐड हुए हैं जिनका नाम है करनाल एंड फरीदाबाद। हरियाणा के इन्हीं छह मंडल के अंदर हम विभाजित करेंगे बाईस जिलों को अलग अलग तरीके से। देखो, गुरुग्राम में हमारे पास आता है गुरुग्राम, रेवाड़ी एंड महेंद्रगढ़। महेंद्र को गुड़ की रेवाड़ी पसंद है, आप ट्रिक से याद कर सकते हो। हिसार में क्या है? हिसार, सिरसा, फतेह एंड जींद। ज़िंदा लोगों को क्या पसंद है? फतेह। एंड उन लोगों को क्या ज़िंदा लोगों को फतेह पसंद है, वो उनकी ज़िंदगी का एक हिस्सा है। जो अच्छे लोग होते हैं उनके आगे लोग सर झुकाते हैं। अम्बाला में कौन है? पंचकुला, यमुनानगर एंड कुरुक्षेत्र। पाँच आम यमुना नदी में बह रहे थे और लोग साथ थे तो उनके बीच क्या हो गया? कुरुक्षेत्र मतलब युद्ध हो गया। रोहतक एक ऐसा मंडल है जो सबसे बड़ा मंडल है। रोहतक सबसे बड़ा मंडल है। इस मंडल में सबसे ज़्यादा जिले हैं, पाँच जिले हैं। भिवानी, देखो ये जितने भी मंडल है ना, ये खुद भी इसके अंदर काउंट होते हैं, मतलब ये जिला है, जिला भी है। इनका मेन नाम जैसे रोहतक, रोहतक मंडल है तो रोहतक एक जिला भी है। रोहतक, भिवानी, सोनीपत, झज्जर, चरखी दादरी। करनाल में क्या है? के के वाई, के के पी, करनाल, कैथल एंड पानीपत। फरीदाबाद, पलवत, मेवात। ट्रिक फ्री में मेवा नहीं मिलता पल भर के लिए, फ्री मेवात एंड पल भर के लिए। उसके बाद हमारे पास है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हम किस तरह से सोल्व करेंगे? देखो, राज्य पुनर्गठन की अध्यक्षता कौन थे? फैजल अली खान। इसलिए इस आयोग को क्या बोलते हैं? फैजल अली खान भी बोला जाता है। ये कब आया था? उन्नीस सौ तिरपन में। इसने रिपोर्ट सौंपी थी उन्नीस सौ छप्पन में। दूसरा नाम क्या है? फैजल अली आयोग। हरियाणा विधानसभा विपक्षी दल का नेता कौन है? उस समय कौन थे जब एग्जाम में क्वेश्चन आया था? अभय सिंह चौटाला। हरियाणा में विधानसभा की कितनी सीटें हैं? नब्बे सीटें हैं। वैसे तो होती है नाइन्टी प्लस वन। एक सीट पर राज्यपाल के पास एक अधिकार होता है जो उसने आज तक हरियाणा में नहीं किया है। अब देखो, मतलब किसी भी राज्य में अगर कोई मेन काम होगा तो उसको राज्यपाल करेगा और जो देश में होगा उसको राष्ट्रपति करेगा। अभय सिंह के पिता का नाम था चौधरी ओम प्रकाश चौटाला। ये पाँच बार हमारे हरियाणा के सीएम रहे हैं और एक बार ये सीएम बने तो इनका कार्यकाल पाँच दिन का था। सबसे छोटा कार्यकाल किस सीएम का था? ओम प्रकाश चौटाला का। और सबसे ज्यादा बार भी सीएम कौन बने हैं? ये पाँच बार बने हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे पास क्या है? अभय सिंह जो हमारे उस समय कौन थे? विधानसभा के विधानसभा के विपक्षी दल के नेता थे। उनके पिता कौन थे? ओम प्रकाश चौटाला। ओम प्रकाश चौटाला किसके पिता थे?
अभय सिंह के। ओम प्रकाश चौटाला, ओम प्रकाश चौटाला के पिता कौन थे? देवीलाल। देवीलाल हमारे क्या है? उप उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं। देखो, सबसे छोटा कार्यकाल इन्हीं सीएम का था, किनका? चौधरी ओम प्रकाश चौटाला का। इनका गांव कौन सा था? सिरसा। जेबीटी घोटाले में यही सीएम पकड़े गए थे और इनको जेल भेज दिया गया था। ओम प्रकाश चौटाला, इनके पिता का नाम क्या है? चौधरी देवीलाल। ऐसा कौन सा स्वतंत्रता सेनानी था जो हरियाणा को, हरियाणा का सीएम बना? चौधरी देवीलाल, स्वतंत्रता सेनानी। उन्नीस सौ नवासी नब्बे के समय सरकार थी विश्वनाथ प्रताप सिंह की, पहले प्रधानमंत्री थे विश्वनाथ प्रताप सिंह की, पहले प्रधानमंत्री जिन्हें जिन्हें अविश्वास प्रस्ताव से हटाया गया था। मतलब विश्वनाथ प्रताप सिंह जी एक ऐसे प्रधानमंत्री थे जिन्हें अविश्वास प्रस्ताव से हटाया गया था। इस वक्त वक्त जो देश के उप प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? चौधरी देवीलाल। तो इनको तो हटा दिया गया था। चौधरी देवीलाल सिंह अगर लालच करते तो बन सकते थे, लेकिन इन्होंने लालच नहीं किया और देवी इन्होंने पद का लालच नहीं था, इसलिए इन्होंने चंद्रशेखर जी को प्रधानमंत्री बनने दिया। चंद्रशेखर जी प्रधानमंत्री बने, इसलिए किंग मेकर, हरियाणा का किंग मेकर किसे, किंग मेकर किसे कहा जाता है? चौधरी देवीलाल। किंग मतलब राजा, जो राजा बनाता था। C L D U Chaudhary Devilal university 2003 में बनी थी, जो कि सिरसा में है। सिरसा क्या है? देखो, गाय सबसे ज्यादा गाय हरियाणा में सिरसा में पाई जाती है, सबसे ज्यादा सरदार हरियाणा में सिरसा में पाए जाते हैं। फलों व सब्जियों में सिरसा सबसे आगे है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सिरसा एंड सबसे छोटा कौन सा? फरीदाबाद। आंवला भी सबसे ज्यादा सिरसा में पाया जाता है। अन्न का एक दलदल भी कहाँ पे पाई जाती है? सिरसा में। अब बात करते हैं अल्ताफ हुसैन अली। अल्ताफ हुसैन अली जो कवि थे वो उर्दू भाषा के कवि थे। हरियाणा से संबंध था इनका, पानीपत से। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ सैंतीस में पानीपत में। गुरु कौन थे? मिर्जा गालिब। उर्दू भाषा के बहुत अच्छे कवि थे। उर्दू का घोषणा पत्र भी अल्ताफ हुसैन अली ने ही जारी किया था, जिसका नाम था मुकद्दम ए शेर व शायरी। रचना कौन सी थी इनकी? तिरिया के मज, मजुमम एंड मजलिस उल-निशा। अंग्रेज सरकार ने इन्हें उपाधि दी थी शमशुल उलेमा। उसके बाद इनकी डेथ हो गई थी इकतीस उन्नीस सौ चौदह चौदह उन्नीस सौ चौदह में ही तो हमारा प्रथम विश्व युद्ध स्टार्ट हुआ था, उन्नीस सौ अठारह तक चला था। सरकार हाली पुरस्कार किस साहित्य में दिया जाता है? उर्दू साहित्य में। उर्दू साहित्य का सबसे अच्छा बड़ा पुरस्कार कौन सा है? हाली पुरस्कार। पंचायती चुनाव किसकी देखरेख में होता है? राज्य चुनाव आयोग की देखरेख में कौन सा चुनाव होता है? पंचायती चुनाव। अब आता है पंचायती राज। देखो, पंचायती राज की स्थापना सबसे पहले राजस्थान में आया था, नागौर स्थान पर। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में नागौर राजस्थान में आया था, परंतु ये सफल नहीं हुआ था क्योंकि संविधान, भारत के संविधान में इसका उल्लेख नहीं था। डॉक्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू उस वक्त हमारे देश के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने घोषणा की थी, आज गांधी के राम राज्य का सपना पूरा हुआ। समिति बनी थी, बलवंत राय मेहता समिति। जब पंचायती राज पंचायती राज आया था तो उसके लिए एक समिति बनाई गई थी। वैसे समिति बहुत बनी थी, लेकिन ये ज़्यादा फॉलो हुई थी, इसलिए हम इसको मानते हैं बलवंत राय मेहता समिति। अकॉर्डिंग टू दिस समिति पंचायत पंचायती राज तीन स्तरीय होना चाहिए। उसके बाद हमारे पास क्या है, पंचायती राज को दर्जा कब मिला? उन्नीस सौ तैंतीस, उन्नीस सौ तिरानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, जिसमें ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, जिसमें पंचायती राज का, पंचायती राज जोड़ा गया। पंचायती राज के पास कितने विषय थे? क्वेश्चन आता है, उनतीस विषय थे। उसके बाद क्या है, उन्नीस सौ तैंतीस में, उन्नीस सौ तिरानवे में ही चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, जिसमें शहरी स्वशासन प्रणाली जोड़ी गई, जिसमें नगर पालिका, नगर निगम वो सब थी। ये कौन सी अनुसूची में था? बारहवीं अनुसूची में था। उसके बाद है बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को भारत में पंचायती राज आया। अगर भारत में, सॉरी, हरियाणा में आया तो क्या बोलेंगे? बाईस जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे में। और राजस्थान में कब आया था? उन्नीस सौ उनसठ। काफ़ी बाद आया है इस तो हरियाणा में, है ना? काफ़ी बाद आया हरियाणा में, बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को हरियाणा में पंचायती राज आया। उस समय जो सीएम थे वो थे चौधरी भजन लाल। सेंटर में सरकार थी पीवी नासिर राव की सरकार थी। पीवी नासिर राव को बारह भाषाओं का ज्ञान था, इसलिए इसे आधुनिक भारत का चाणक्य कहा जाता है। हरियाणा की राजनीति का चाणक्य, हरियाणा की राजनीति का चाणक्य किसे कहा जाता है? भजन लाल को कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने बिना सीटें सरकार बना ली थी। रानी रामपाल किस खेल से संबंधित है? हॉकी। एक और है सरदारा सिंह, जो कि सिरसा से है। उसके बाद क्या है? सविता पुनिया, ये भी सिरसा से है। ये इसकी पोजीशन क्या है? गोलकीपर है ये हॉकी में। हरियाणा की ब्रांड एम्बेसडर है हाल फ़िलहाल, हरियाणा की ब्रांड एम्बेसडर है आईएएस नीना मल्होत्रा। बारहवीं शताब्दी में किसने हांसी का किला बनाया था? अभी आज हम स्टडी किया है कि हांसी का किला किसने बनाया था, जिसे आसिरगढ़ का किला भी बोलते हैं, पृथ्वीराज चौहान ने। जॉर्ज थॉमस ने कितने, किसको अपनी राजधानी बनाया था? हांसी को। पढ़ चुके हैं हम सारा ऊपर। महेंद्र प्रताप सिंह किस भाषा के कवि थे? उर्दू। अल्ताफ हुसैन अली कवि कौन से थे? उर्दू, ये भी पढ़ चुके हैं। हरियाणा विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्षता कौन थी? सन्नो देवी। एक ऐसी प्रथम अध्यक्ष थी जो महिला थी, सन्नो देवी। वर्तमान हरियाणा विधानसभा में का वर्तमान हरियाणा विधानसभा अध्यक्ष कौन है? ज्ञान चंद्र गुप्त। ज्ञान चंद्र गुप्ता 2019 से अक्टूबर 2019 से हैं। सबसे ज़्यादा बार स्पीकर बने हैं कौन? हरमेंद्र सिंह चड्डा। हरियाणा लोक सेवा चयन की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। राज्य की बड़ी बड़ी नियुक्ति करेगा राज्यपाल एंड केंद्र की बड़ी बड़ी नियुक्ति करेगा राष्ट्रपति।
2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा का जनसंख्या घनत्व कितना है? पाँच सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है फरीदाबाद का मतलब सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ? फरीदाबाद क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है और सिरसा सबसे बड़ा है। लेकिन जनसंख्या घनत्व में उल्टा है, जनसंख्या सबसे ज़्यादा फरीदाबाद में है और सबसे कम कहाँ पे? सिरसा में। फरीदाबाद का क्षेत्रफल है सात सौ इकतालीस स्क्वायर किलोमीटर। उसके बाद है सिरसा क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है, सिरसा का है बयालीस सतहत्तर स्क्वायर किलोमीटर। सिरसा का एरिया सबसे ज़्यादा है, उसके बाद आता है हिसार। अगर ऑप्शन में सिरसा ना हो तो आपको हिसार लगाना है। हिसार हिसार का एरिया है तीन हज़ार नौ सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर। जब सिरसा ना हो तो हिसार का ऑप्शन ठीक लगेगा। फरीदाबाद सबसे छोटा है, इसके बाद हमारे पास क्या आता है? पंचकुला। पंचकुला, फरीदाबाद के बाद क्या आएगा? पंचकुला। पृथ्वीराज रासो, ये किसने लिखी थी? चंद्र बरदाई। चंद्र बरदाई पृथ्वीराज चौहान का दरबारी कवि था। पृथ्वीराज चौहान का दरबारी कवि कौन था? चंद्र बरदाई। चंद्र बरदाई ने क्या लिखी थी? पृथ्वीराज रासो। हर्षचरित्र लिखी थी बाण भट्ट ने। रत्नावली, नागानंद एंड प्रियदर्शिका, ये तीनों जो रचना है ये हर्षवर्धन की है, क्योंकि हर्षवर्धन बहुत अच्छे राजा और कवि भी थे। हरियाणा, हरिगेन के नाम से कौन जाना जाता है? हरिगेन के नाम से हम किसको जानते हैं? कपिल देव को, जो कि चंडीगढ़ में जिनका जन्म हुआ था। इनकी कप्तानी से भारत ने 50-50 वर्ल्ड कप जीता था उन्नीस सौ तिरासी में। युजवेंद्र चहल, युजवेंद्र चहल जो हैं वो क्रिकेट टीम के वर्तमान में खेल रहे हैं, जो कि जींद से हैं। क्वेश्चन आता है युजवेंद्र चहल किस जिले से संबंध रखते हैं? जींद। संतोष यादव, संतोष यादव जो है वो कहाँ से है? रेवाड़ी से है। ये एक विश्व की एकमात्र ऐसी महिला है जो माउंट एवरेस्ट पर दो बार जा चुकी है। संतोष यादव विश्व की एकमात्र महिला है जो दो बार माउंट एवरेस्ट पर जा चुकी है, पर गई। इसे 2000 ईस्वी में सरकार ने पद्मश्री की उपाधि दी। हरियाणा विधानसभा का विधान भवन कहाँ पे है? चंडीगढ़ में। एशिया में सबसे ज्यादा फूल भी कहाँ पाए जाते हैं? चंडीगढ़ में। रॉक गार्डन भी कहाँ पे है? चंडीगढ़ में। रॉक गार्डन का डिजाइन किसने किया था? नेक चंद ने। चंडी मंदिर भी चंडीगढ़ में है एंड चंडी माता के नाम पर यहाँ का स्थान का नाम जो था वो चंडीगढ़ पड़ा था। हरियाणा साहित्य का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वैसे तो पंचकुला में है हरियाणा साहित्य का, हरियाणा साहित्य अकेडमी का हेडक्वार्टर वैसे पंचकुला में है, लेकिन HSSC इसे मानती है कि ये चंडीगढ़ में है। तो ऑप्शन में अगर पंचकुला नहीं है तो आप चंडीगढ़ लगा कर आओगे। फरीदाबाद औद्योगिक नगरी ऑफ हरियाणा। औद्योगिक नगरी ये किस चीज के लिए फेमस है? ट्रैक्टर के लिए भी, रेफ्रिजरेटर के लिए भी एंड टायर के लिए भी। यहाँ गुडिया के टायर मिलते हैं, गुडिया।
हरियाणा का औद्योगिक औद्योगिक विहार कौन सा है? Gurugram. H M T H M T की फुल फॉर्म होती है Hindustan machine tool. H M T ये कहाँ पे है? पंचकुला में। अठारह में जब इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था तो हरियाणा की तरफ़ से कौन गए थे? लाला लाजपत राय। अठारह में अंबाला कैंट में क्या आई थी? कांग्रेस सर, कांग्रेस सरकार। राज जिसका जिसका नेतृत्व किसने किया था? राम बहादुर लाला, राज बहादुर लाला। हरियाणा में कांग्रेस पहली बार पहली बार शाखा कहाँ आई थी? अंबाला कैंट में। अठारह में आई थी हिसार और रोहतक में। अठारह में रोहतक अधिवेशन भी हुआ था, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? तुर्राबाज खान ने की थी। अंबाला कैंट कब बना था? अठारह में। इसके बाद ही वो क्रांति हुई थी। अठारह की क्रांति। अठारह की क्रांति की शुरुआत अंबाला कैंट से ही हुई थी। अंबाला से जोहर, जोहराबाई, जो जोहराबाई है, उनका संबंध कहाँ से है? गज़ल गायिका है वो, और उनका संबंध है अंबाला से। विकास यादव का संबंध मुक्केबाजी से है। विकास यादव मुक्केबाजी। विजेंद्र सिंह बेनीवाल भी कहाँ से हैं? मुक्केबाजी से। बॉक्सिंग का पावर हाउस। बॉक्सिंग का पावर हाउस किसे कहते हैं? भिवानी को। इसको हम ये भी बोलते हैं मिनी क्यूबा, क्योंकि क्यूबा एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे सबसे ज़्यादा बॉक्सर पाए जाते हैं, इसलिए मिनी क्यूबा भिवानी को भी कहा जाता है। भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना किसने की थी? जगदीश जी और हवा सिंह ने मिलकर भिवानी बॉक्सिंग क्लब की स्थापना की थी। हरियाणा की हरी भूमि समाचार पत्र रोहतक से निकला था। इसकी शुरुआत हुई थी सन उन्नीस सौ छियानवे में। इसे हरियाणा की घाटी का पहला, हरियाणा की माटी का पहला राष्ट्रीय समाचार पत्र भी कहा जाता है। पहला समाचार पत्र जैन प्रकाश, जिसका संपादन किया था जियालाल जैन ने। 1916 में जाट गजट पेश, जाट गजट ये भी एक समाचार पत्र था जिसे कौन लेके आए थे? सर छोटू राम। संदेश किसका था? नेकी राम शर्मा का। अगर जाट गजट आ जाए तो सर छोटू राम, अगर संदेश आ जाए तो नेकी राम शर्मा।
चोर गुंबद चोर गुंबद कहाँ पे है? नारनौल में। नारनौल नारनौल कहाँ है? महेंद्रगढ़ में। बीरबल का छत्ता या जिसका दूसरा नाम क्या है? राय मुकुंद राय का छत्ता, ये भी नारनौल महेंद्रगढ़ में है। शाहकुली का मकबरा भी नारनौल महेंद्रगढ़ में है। शाह बिलायत का मकबरा भी नारनौल महेंद्रगढ़ में है। इब्राहिम सूरी का मकबरा भी नारनौल महेंद्रगढ़ में है। इब्राहिम सूरी राजा थे किसके? शेरशाह सूरी के। शेरशाह सूरी का बचपन हरियाणा में बीता था, नारनौल महेंद्रगढ़ में। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ पे है? सासाराम बिहार में। कुपाल मोचन का मेला, कुपाल मोचन का मेला कहाँ पे है? बिलासपुर यमुनानगर। गुरुद्वारा भी कहाँ पे है? सेम जगह यमुनानगर। कुपाल मोचन का मेला बिलासपुर यमुनानगर में लगता है। कुपाल मोचन का गुरुद्वारा भी वहीं है। काली माई का मेला कालका पंचकुला में लगता है। काली माई का मेला कालका पंचकुला में लगता है। उसके बाद आता है फिरोज शाह तुगलक ने हिसार कब बसाया था? फिरोज शाह तुगलक ने हिसार तेरह सौ चौवन ईस्वी में भी में बसाया था। एंड फिरोज शाह तुगलक ने ही फतेहाबाद अपने बेटे फतेह खां के नाम से बसाया था तेरह सौ इक्यावन में। गुजरी का महल, लाड की मस्जिद, चालीस हाफिज का मकबरा कहाँ पे है? हिसार में। महान ग्रंथ भागवत गीता का अवतरण किस युद्ध के दौरान किया गया था? महाभारत के युद्ध के दौरान किया गया था, कुरुक्षेत्र के मैदान में। महाभारत का युद्ध कब? देखो महाभारत के युद्ध से रिलेटेड हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। महाभारत का युद्ध 900 900 ईस्वी पूर्व लड़ा गया था। यह 18 दिन तक चला था, इसलिए इसमें 18 अध्याय हैं। हर दिन का एक अध्याय है, ठीक है। महाभारत जिसका पहले नाम क्या था? जय सही था। जब इसमें चौरासी सौ श्लोक थे, जब इसमें एक लाख श्लोक हो गए तो इसका नाम पड़ गया महाभारत। महाभारत को पर्वों में डिवाइड किया गया है। यह युद्ध कौरवों और पांडवों के बीच हुआ था। महाभारत का संकलन, महाभारत का संकलन, ये क्वेश्चन आता है। महाभारत का संकलन महर्षि वेदव्यास जी ने किया था। और लेखा, लेखन किसने किया था? महाभारत का लेखन कार्य श्री गणेश जी ने किया था। अपने एक दंत से ऐसा माना जाता है कि उन्होंने महाभारत लिखी थी, इसलिए इनको एक दंत कहा जाता है, इनका एक ही दांत है। महाभारत के युद्ध में गीता का उपदेश किसने किसको दिया था? महाभारत में गीता का उपदेश श्री कृष्ण ने अर्जुन को दिया था ज्योतिसर नामक स्थान पर, जो कि कुरुक्षेत्र में है, बरगद के पेड़ के नीचे। भागवत गीता में कर्म करने की सलाह दी गई है, अर्थात ऐसा माना गया है कि मनुष्य को कर्म करना चाहिए जबकि फल की इच्छा नहीं करनी चाहिए। भगवत गीता में जो बातचीत है वो अर्जुन और श्री कृष्ण के बीच ही रहा है। भगवान श्री कृष्ण ने महाभारत के युद्ध में सबसे बड़ा खेल निभाया, मतलब सबसे बड़ा प्ले रोल जो था वो श्री कृष्ण का था महाभारत के युद्ध में।
अर्जुन और दुर्योधन दोनों जो थे वो श्री कृष्ण से मदद मांगने आए थे। अर्जुन पांडव साइड से था एंड दुर्योधन कौरव साइड से था। तो श्री कृष्ण ने दो शर्तें रखी थी कि एक के साथ तो मैं जाऊँगा और एक के साथ जाएगी मेरी नारायणी सेवा और मैं खुद अपने हथियार नहीं उठाऊँगा। दुर्योधन ने मांगी नारायणी सेवा एंड अर्जुन के, अर्जुन को मिला कृष्ण का साथ। इसीलिए कृष्ण की मदद से अर्जुन इस युद्ध को जीत गया था। अर्जुन का पर्यायवाची कौन सा है? कपिध्वज। ये क्वेश्चन एग्जाम्स में आ चुके हैं। ये सारे वही क्वेश्चन हैं जो एग्जाम्स, हरियाणा एग्जाम्स में अभी तक पूछे जा चुके हैं। अर्जुन को भगवान शिव ने पशुपद पशुपद अस्त्र की अस्त्र दिया था। पशुपद अस्त्र। कर्ण कौरवों की ओर से लड़ा था। कर, कर्ण कौरवों की ओर से लड़ा था। भीष्म पितामह कौरवों की ओर से लड़े थे। भीष्म पितामह जब बाणों पर लेटे हुए थे तो उन्होंने अर्जुन को कहा कि उनको प्यास लगी है। तब अर्जुन ने एक तीर मारा था। जो अर्जुन ने तब एक तीर मारा था, उस स्थान को बाण गंगा के नाम से जाना जाता है। बाण गंगा कहाँ है? बाण गंगा कुरुक्षेत्र में है। वैसे तो गंगा गंगोत्री उत्तराखंड से निकलती है, बट ये गंगा वो गंगा नहीं है। भीष्म पितामह की मृत्यु के बाद कौरवों का नेतृत्व गुरु द्रोणाचार्य ने किया। गुरु द्रोणाचार्य जिनके नाम पर गुरुग्राम बसाया गया है, यही गुरु द्रोणाचार्य हैं। गुरु द्रोणाचार्य का प्रिय शिष्य हुआ करता था अर्जुन, जिसे वो धनुषधारी बनाना चाहते थे, लेकिन इनका एक और शिष्य था एकल, एकलव्य। गुरु द्रोणाचार्य के बेटे का नाम था अश्वत्थामा। गुरु द्रोणाचार्य केवल युधिष्ठिर पर विश्वास रखते थे क्योंकि युधिष्ठिर कभी झूठ नहीं बोलता था। अभी तक हरियाणा में तीन बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है। राष्ट्रपति शासन लगने के टाइम जो सीएम थे वो ये हैं एंड जो बाद में बने वो ये हैं। देखो याद करने का ट्रिक, राव बनारस चले, तीन बार लग चुके हैं, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सतहत्तर एंड उन्नीस सौ इक्यानवे। इस समय राव वीरेंद्र सिंह थे, फिर Banarasi Das Gupta and then Om Prakash Chautala. Rao Banaras चले, राव बनारस एंड चले से चौटाला। फिर बाद में जो सीएम बने थे वो ये थे, बंसी ने देवी के भजन गाए, मतलब बंसीलाल, देवीलाल एंड भजनलाल। किस जिले में ऐतिहासिक स्थल गोहाना है? गोहाना कहाँ पे है? सोनीपत में। एंड यहाँ की जलेबियां फेमस है। पीर जमाल की दरगाह, पीर जमाल की दरगाह भी कहाँ पे है? गोहाना में। गोहाना की क्या फेमस है? जलेबियां। हिस, आ, हिसार, हिसार किसकी राजनीतिक कर्मभूमि होता था? हिसार लाला लाजपत राय।
सुरसागर किसकी रचना है? सूरदास की रचना है। एंड सूरदास का जन्म कहाँ पे हुआ था? सीही फरीदाबाद में हुआ था। एंड ये कृष्ण काव्य धारा के कवि थे, कृष्ण काव्य धारा के कवि थे ये। हरियाणा में खनिज नामक स्थान कहाँ? देखो महेंद्रगढ़ जो है वो खनिज के नाम से प्रसिद्ध है। वैसे तो हरियाणा में नाम मात्र खनिज पाए जाते हैं, बट जो पाए जाते हैं उनके लिए महेंद्रगढ़ फेमस है। मैंगनीज, तांबा अयस्क, मार्बल, एस्बेस्टस। नारनौल को बावड़ियों का शहर कहा जाता है, बावड़ियों का शहर नारनौल को। भारतीय सेना का पश्चिमी कमांड कहाँ पर है? चंडी मंदिर, चंडीगढ़ में है। भारतीय सेना का पश्चिमी कमांड का मुख्यालय चंडी मंदिर चंडीगढ़ में है। कोश मीनारों का निर्माण शेरशाह सूरी ने करवाया था। हरियाणा में अठासी कोश मीनारें हैं। शेरशाह सूरी ने ही जीटी रोड का निर्माण किया था जो कलकत्ता से पेशावर जाता था। पेशावर हाल फिलहाल पाकिस्तान में है। N H forty four Sher Shah Suri मार्ग के नाम से भी जाना जाता है। चौबीस चौबीसी चबूतरा कहाँ पे है? महम रोहतक में। मिस वर्ल्ड 2017, 2017 में जो मिस वर्ल्ड चुनी गई थी मानुषी छिल्लर, वो हरियाणा में झज्जर से थी। चीनी यात्री हेन सांग जो था वो छह सौ उनतीस ईस्वी में भारत आया था एंड छह सौ चौंतीस में हरियाणा। तो वो शताब्दी कौन सी थी? वो दोनों की केस में सातवीं शताब्दी में भारत भारत आया था। हरियाणा का राज्य पक्षी कौन है? ब्रैंक ब्लैक फ्रैंकलिन, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में काला तित्तर। काला तित्तर की जन्म स्थल कहाँ से है? सिरसा से है। काला तित्तर सबसे ज्यादा किस वन्यजीव अभयारण्य में पाया जाता है? अब्बू शहर। अब्बू शहर में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? काला तित्तर। काला तित्तर प्रजनन केंद्र कहाँ पे? पीपली। पीपली एक जगह है जो कि कहाँ पे है? कुरुक्षेत्र में। हरियाणा में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? देखो राज्यपाल की नियुक्ति हर राज्य में राष्ट्रपति ही करता है, क्योंकि हर राज्य का अंतिम फैसला राज्यपाल लेता है और हर स्टेट का अंतिम फैसला राष्ट्रपति लेता है। राज्यपाल का राज्यपाल का कोई कार्यकाल नहीं होता, जब चाहे राष्ट्रपति हटा सकता है, जब चाहे जब तक राष्ट्रपति रख सकता है। शिवालिक की पहाड़ियां हरियाणा में अंबाला पंचकुला से निकलती हैं। देवी भवानी अंबा का शिव मंदिर भी कहाँ पे है? अंबाला में। अंबाला को पहले बोला जाता था आमोवाला। काली मिट्टी किस फसल के लिए उपयुक्त है? कपास, कॉटन। हरियाणा में सबसे ज्यादा कपास सिरसा में पाया जाता है और भारत की बात करें तो गुजरात में। भागवत गीता का संकलन किसने किया था? महर्षि महर्षि वेदव्यास ने। हर्षवर्धन के समय सबसे ज्यादा अटैक करने वाली जाति कौन सी थी? हूण जाति। हरियाणा में सबसे पहला राजा महिला पुलिस स्वयं सेवा कहाँ से स्टार्ट हुआ था? पंचकुला से, उन्नीस उनतीस अगस्त 2015।
प्रभाकर वर्धन का शासन थानेश्वर में था, जिसका पुराना नाम था स्थानेश्वर। स्थानेश्वर का शिव मंदिर किसने बनवाया था? पुष्यभूति ने बनवाया था। स्थानेश्वर का शिव मंदिर पुष्यभूति ने बनवाया था और पुनर्निर्माण, दोबारा से निर्माण किया था सदाशिव राम ने। रबी की फ़सल अक्टूबर के अंत में बोई जाती है। अक्टूबर के अंत में कौन सी फ़सल बोई जाती है? रबी। खरीफ की फ़र्स खरीफ की फ़सल का टाइम होता है जून से लेकर नवंबर तक। हरियाणा नगर निगम नगर निगम विधेय संशोधन कब हुआ था? 2016 में। हरियाणा नगर निगम विधेय संशोधन 2016 में आया कि चौहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत बारहवीं अनुसूची उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था नगर निगम वाला केस। भूतेश्वर मंदिर कहाँ पे है? जींद में। याद कर सकते हो, भूत आज भी ज़िंदा है। भूतेश्वर मंदिर कहाँ पे है? जींद में। हरियाणा के किस ज़िले में सबसे कम वर्षा होती है? सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन सा है? सिरसा। सबसे ज़्यादा आंवला मिलता है यहाँ पे, गाय भी सबसे ज़्यादा एंड गेहूँ भी सबसे ज़्यादा, लेकिन वर्षा सबसे कम होती है। हरियाणा के उत्तर पूर्वी उत्तर पूर्वी राज्यों में सब, उत्तर पूर्वी क्षेत्र में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है और दक्षिण पश्चिमी में सबसे कम। हरियाणा का प्राचीनतम काव्य कौन सा है? भागवत गीता, जिसका संकलन किया था महर्षि वेदव्यास जी ने। भागवत गीता का उपदेश श्री कृष्ण ने अर्जुन को दिया था। भगवत गीता में लिखा है, कर्म करने की सलाह दी गई है। ज्योतिसर नामक स्थान पे दिया गया था, जो कि कहाँ पे है? कुरुक्षेत्र में बरगद के पेड़ के नीचे। कवि मालदेव हिंदी भाषा के कवि थे। अल्ताफ हुसैन अली ये उर्दू भाषा के कवि थे। उर्दू भाषा में सबसे उच्चतम पुरस्कार क्या होता है? हाली पुरस्कार। हरियाणा और पंजाब में किसको लेकर दंगे जैसे विवाद हो गए थे? दंगे जैसे विवाद हो गए थे चंडीगढ़ को लेकर, क्योंकि हरियाणा के लोग चंडीगढ़ को मांग रहे थे, पंजाब के भी चंडीगढ़ को मांग रहे थे। इसलिए एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ जब हरियाणा एक अलग राज्य बना था, उसी टाइम चंडीगढ़ एक यूटी बना दिया गया था। यूटी होता है केंद्र शासित प्रदेश, यूनियन टेरिटरीज। महिला पुलिस स्वयं सेवक प्रणाली करनाल से शुरू हुई थी। करनाल सीएम सिटी बोलते हैं। मनोहर लाल खट्टर वैसे तो रोहतक से हैं, लेकिन वो जब चुनाव लड़ते हैं तो वो करनाल से लड़ते हैं। दूल्हे के घर में औरतों द्वारा किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? जब बारात बारात निकल लेती है घर से दुल्हन को लेके आने के लिए, तो पीछे से जो औरतें दूल्हे के घर डांस करती हैं उसको हम बोलते हैं खोड़िया नृत्य। ये खुशी का प्रतीक होता है और ये शादी के समय किया जाता है। खेड़ा नृत्य बहुत दुख का नृत्य होता है। अब घर में बुज़ुर्ग की मृत्यु के होने पर यह नृत्य किया जाता है। सुहाग नृत्य मेहंदी रस्म वाले दिन किया जाता है, जब जब लड़की अपने सुहाग की शुरुआत करती है। तो ये लड़कियों का प्रधान नृत्य है सुहाग नृत्य, एंड लड़कों का प्रधान नृत्य घोड़ी नृत्य घोड़ी नृत्य, पुरुषों का प्रधान नृत्य, जो कि हम गुलचड़ी के नाम से भी जानते हैं, जो कि आज ऑलमोस्ट खत्म होता जा रहा है।